Good morning all of you. Myself Meenakshi, your SS teacher welcomes you in your civics class. In this video we will discuss our civics first chapter, the Indian Constitution. इस लेसन के अंदर हमने टॉपिक स्टार्ट किया हुआ है द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की फीचर्स। हमारा जो संविधान है उसके की फीचर क्या क्या है। हमने उसके अंदर फेडरलिज्म के बारे में पढ़ा, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट पढ़ा है, सेपरेशंस ऑफ पावर पढ़ा है, फंडामेंटल, पिछले वीडियो में हमने इसकी फंडामेंटल राइट्स को रीड किया था। इस वीडियो में हमारा लास्ट जो लेक्चर है वो है सेक्युलरिज्म। सेक्युलरिज्म क्या होता है, सेक्युलरिज्म का क्या अर्थ होता है? धर्म निरपेक्षता। हिंदी में सेक्युलरिज्म को कहते हैं धर्म निरपेक्षता। क्या होती है धर्म निरपेक्षता? ए सेकुलर स्टेट, हमने पिछली पहले बता दिया स्टेट किसके लिए यूज़ है, इंडिया पूरे देश के लिए यूज़ है। ये स्टेट ऐसे नहीं है कि कोई हरियाणा के लिए स्पेशल है, ये क्या है स्टेट का मतलब क्या है, इंडिया से है। A secular state is one in which the state does not officially promote any one religion as the state religion. तो धर्मनिरपेक्षता क्या होती है? धर्मनिरपेक्ष राज्य वह राज्य होता है जिसमें राज्य आधिकारिक रूप से किसी भी धर्म को राजकीय धर्म के रूप में बढ़ावा नहीं देता। यानी सेकुलरिज्म का मतलब क्या है, जिसके अंदर क्या है सभी धर्मों को समान रूप से देखा जाता है, किसी एक धर्म को इसके अंदर प्रमोट नहीं किया जाता। जैसे मान लीजिए हम बात करते हैं अपने इंडिया की, इंडिया में सबसे ज़्यादा कौन सा धर्म है, हिंदू धर्म है। लेकिन सबसे ज़्यादा मेजोरिटी होने के कारण हिंदू धर्म के कारण, तो इसके लिए हम ये नहीं है कि हम क्या है उसको क्या है सबको उस रिलीजन को हम क्या करेंगे, प्रमोट करेंगे, ऐसा नहीं है। जो हमारा संविधान है उसके अनुसार क्या है, कोई भी राज्य जो होता है वो किसी भी धर्म को राज्य के रूप में बढ़ावा नहीं देता, सभी को समान रूप से देखता है, चाहे वो हिंदू धर्म हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे क्रिश्चियन हो, सिख हो, सभी को समान रूप से देखा जाता है। We will read more about this the in the following chapter. तो जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर आएगा वो हमारा चैप्टर रहेगा सेक्युलरिज्म, धर्मनिरपेक्षता के बारे में। इसके बारे में हम उस लेसन के अंदर ज़्यादा रीड करेंगे। नेक्स्ट है हमारा you, you now understand the way in which a country's history often determines the kinds of constitution that a country adopt himself. आप, अब आप इस बात को समझने लगे हैं कि कभी-कभी देश का इतिहास यह तय करता है कि देश का संविधान कैसा होगा। यानी हम जो हमान, हमने जो पीछे जो गलतियां की हैं हम उन गलतियों को नहीं दोहराएंगे जैसा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में होना चाहिए। जैसे हमने, हम हिस्ट्री से देखते हैं, अपनी हिस्ट्री से पहले जैसे हमने जब हमारा देश क्या था, गुलाम था। तो हमें बहुत सारी उसके अंदर हमें क्या है, बहुत सारी इनइक्वालिटीज़ का सामना करना पड़ता था, है ना। तो लेकिन हमने अपनी हिस्ट्री को देखा, उससे हमने क्या सीखा कि आगे हम ये गलती नहीं करेंगे। इसीलिए हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया है वो इस हिसाब से बनाया गया है कि जो हमने पीछे गलतियाँ दोहराई हैं उन गलतियों को नहीं दोहराया जाएगा। हमारा इतिहास ही यह तय करता है कि संविधान कैसा होगा। The constitution play a crucial role in laying out the ideal that we would like all citizens of the country to adhere to, including the representative that we collect to rule us. Crucial क्या होता है? इम्पोर्टेंट। जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, संविधान है, वो क्या है, एक महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। किस चीज़ में अदा करता है एक महत्वपूर्ण रोल? जिन्हें हम अपने देश और अपने देश के जो प्रतिनिधि हैं उनके ज़रिए जो सरकार है अपना जो सपना क्या है साकार करना चाहती है, वो किसके द्वारा किया जाता है? कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा ही किया जा सकता है। Just like the game of football, जैसे हम फुटबॉल के गेम में क्या था, a change to of quantitative rules will affect the game. तो क्या हुआ, जैसे जिस तरह फुटबॉल के खेल में नियम बदलते ही खेल बदल जाता है, उसी तरह से क्या है हमारा जो संविधान है उसमें भी क्या है कुछ ना कुछ बदलाव आते रहते हैं। Indian constitution has been change over the year to reflect new concern of the policy. जैसे क्या होता है, उस जिस तरह क्या होता है देश के संविधान में भारी बदलाव आते हैं तो वहाँ देश का बुनियादी स्वरूप भी बदल जाता है। यानी देश का अगर संविधान बदलता है तो देश का हमारा क्या है पूरा जो ढांचा है वो भी क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। Often a major change in constitution, a change in fundamental nature of country. ठीक है, we saw this in the case of Nepal. इसको हम किसमें पढ़ेंगे, नेपाल की केस स्टडी में पढ़ा जैसा हमने। तो वहाँ पर क्या था, पहले नेपाल की केस स्टडी जब हमने रीड की उसके अंदर क्या था, पहले क्या था, मोनार्की शासन था, राजतंत्र था, लेकिन कैसे उन्होंने क्या उसको ख़त्म करके वहाँ पर डेमोक्रेसी लाई थी और वहाँ पर एक नया कॉन्स्टिट्यूशन उनका बना था। तो we saw in this in the case of Nepal and how it needs to adopt a new constitution after it has recently become a democratic society. क्या है, नेपाल में हम देख चुके हैं वहाँ क्या था, लोकतांत्रिक समाज बनाने की क्या थी ज़रूरत के साथ साथ क्या हुआ, लोकतांत्रिक समाज की तो उन्होंने ज़रूरत महसूस की, लेकिन साथ साथ उन्होंने क्या महसूस किया कि उन्हें एक नए संविधान की भी ज़रूरत है। The different features of Indian constitution outlined above involve complicated ideas that are often not easy to grasp.
क्या ऊपर हमने जो संविधान के जिन भी आयामों का जिक्र किया है, वे कई बार तो हमें क्या दिखाई देते, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड दिखाई देते हैं, बहुत ज़्यादा जटिल दिखाई देती हैं। फिर बाद में क्या होता है, वो जो उन्हें मुश्किलों से हमें क्या है, वो चीज़ क्या आती है, समझ में आती है। Don't worry too much about this for moment. In the rest of the book as well as in your higher classes you will read more about these different features of the Indian Constitution and understand more substantively what they mean. जैसे हमने इस, लेकिन अब हम इस बारे में ज़्यादा जिक्र नहीं करेंगे, जितना हमने पढ़ लिया कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में वो इतना काफ़ी है। बाकी जो क्वेश्चन होंगे हमारे, जो हमारे मन में जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, भाई हमारा संविधान कैसा होना चाहिए था, क्यों हुआ ऐसा, तो ये जो क्वेश्चन आप, आपके मन में आ रहे हैं, इसके बाकी जो आगे अध्याय पढ़ेंगे हम उनके है अलग-अलग पहलुओं को देखते जाएंगे और हमें समझ में आता जाएगा कि जो हमारा संविधान है वो इतना ठोस रूप से उनका अर्थ हम इस बुक में नहीं जान पाए हैं। आगे हम क्या है ठोस रूप से उसका अर्थ जानेंगे कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कैसा होगा। जैसे the constitution also mention fundamental duties. हमें क्या है कॉन्स्टिट्यूशन में क्या दिया गया है, कुछ फंडामेंटल ड्यूटीज़ दी गई हैं, मूल कर्तव्य दिए गए हैं। Find out with the help of teacher what these include and why it is important of citizen in a democratic observe this. तो आपको क्या करना है, अब आपको क्या है वो जो फंडामेंटल हमें ड्यूटीज़ दी गई हैं उसको क्या है आपने फाइंड आउट करना है, वो कौन-कौन से हैं और उसको अपनी कॉपी में राइट करना है। ठीक है, जैसे इसके अंदर क्या है, ये हमें जो पिक्चर दिखाई गई है, ये पिक्चर जो हमें दिखाई गई, इस पिक्चर में क्या बताया गया है, the above photo show various member singing a copy of the constitution as its final session. तो उपरोक्त जो ये तस्वीरें दिखाई गई इसमें क्या 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा के विविध सदस्य अपनी आखिरी बैठक में संविधान की एक प्रति पर क्या कर रहे हैं, सिग्नेचर कर रहे हैं। The first photo shows prime minister Jawaharlal Nehru singing. First photo में हमें क्या दिखाया गया है कि जवाहरलाल नेहरू है वो क्या कर रहे हैं, कैसे उसके ऊपर क्या कर रहे हैं, दस्तखत कर रहे हैं, सिग्नेचर कर रहे हैं। The second photo में क्या है, जो सेकंड फोटो है उसमें कौन बैठे हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बैठे, director Rajendra Prasad president of constitution assembly जो थे वो बैठे हैं। The last photo में क्या दिखाया गया है, the following person from right to left, right to left में क्या है, श्री जयराम, जयराम, जयराम दास Daulat Ram minister for food and agriculture. वो उस टाइम हमारे जो फ़ूड एंड एग्रीकल्चर के जो मिनिस्टर बने थे वो कौन थे? जयराम दास दौलत राम थे। उसके बाद जो है इसके अंदर एक लेडीज़ जो दिखाई गई हैं वो कौन है? राजकुमारी अमृत कौर थी। वो कौन है? राजकुमारी अमृत कौर, हेल्थ मिनिस्टर। फिर है डॉक्टर, उसके बाद है डॉक्टर जॉन मैथाई। जॉन मैथाई क्या थी? फाइनेंस मिनिस्टर। फिर है सरदार वल्लभ भाई, ये सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, वो क्या है? Deputy prime minister and behind him Shri Jagjivan Ram labour minister. और उसके बाद में जो उसके पीछे खड़े हैं वो कौन है? जगजीवन राम। उस समय जो हमारे क्या बने थे? श्रम मंत्री बने थे, लेबर मिनिस्टर बने थे। ये जो ये जो क्वेश्चन इसके अंदर जितने भी अगर ये नाम दिए गए हैं इसको हमें अच्छी तरह से याद करना है, क्योंकि आगे जब भी आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करोगे उसके अंदर ये मेनली क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि जब हमारा संविधान बना तो उस समय हमारा फाइनेंस मिनिस्टर कौन था, या लेबर मिनिस्टर कौन था, या हेल्थ मिनिस्टर कौन था, हमारा जो प्रेसिडेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली है वो कौन थे। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है, बाय।